हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं लेके आई हूँ बची हुई रोटी से बहुत ही मजेदार रेसिपी और आज हम बची हुई रोटी का बनाएंगे samosa. तो ये देखिए, जैसे कि हम सुबह रोटी बनाए हैं, शाम को बच गया है और शाम को हम नाश्ते में बना रहे हैं ये samosa. यानी कि रात वाली रोटी नहीं, रात की बची हुई रोटी से आप बनाएंगे तो वो टूटने लगेगा। ये सुबह बनाए थे तो शाम को बच गया है। आलू ले लिए हम, बॉयल आलू को दरदरा मैश करके एक पैन में हम तेल डाल लिए हैं, सरसों का तेल है, 1 चम्मच तेल डाले हैं। तेल को अच्छा से गर्म होने देंगे। इसमें हम डालेंगे धनिया, हरा मिर्च, एक लाल मिर्च। अच्छा से हम तड़का को भून लेंगे। और ये जो samosa बनेगा दोस्तों, बची हुई रोटी का इतना कुरकुरा, इतना खास्ता कि आप बार बार बनाना पसंद करेंगे। तो तड़का को भून लें और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। अगर धीरे आंच पे आप तड़का को भूनते हैं, जो ये धनिया है धीमे आंच पे भूनेगा तो बहुत ही लाजवाब टेस्ट आएगा। तो देखिए तड़का हमारा भुन गया है। एक बार हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब यहीं पे हम डालेंगे जो आलू को हम बॉयल करके और दरदरा मैश करके रखे हैं। तो मैं यहाँ पे 250 ग्राम आलू 2 रोटियों के लिए ली हूँ। आधा छोटा चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा चाट मसाला 1 पिंच के करीब डाल के अच्छा से मिक्स करेंगे। और यहीं पे हम स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे और हरा धनिया डाल लेंगे खूब सारा और अच्छा से इसे चलाते हुए 3 से 4 मिनट मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। और लीजिए देखिए कितना बढ़िया समोसे का फीलिंग बन के रेडी हो गया है। एक हम पैन लिए हैं, इसमें हम 1 चम्मच गेहूं के आटा डाल के और 2 चम्मच पानी डाल के इसे घोल लेंगे। घोलने के बाद हम गैस पे इसे 2 से 3 मिनट इस तरीके से चलाते हुए पका लेंगे। देखिए इस तरीके से हमें पका लेना है इस घोल को। घोल हमारा रेडी है, गैस को बंद कर देते हैं। और अब आते हैं samosa बनाने के लिए। तो बची हुई रोटी को उठाएंगे और इस तरीके से फोल्ड करेंगे तो ये अपने आप कोन बन जाएगा। देखिए इस तरीके से। अब हम जो गेहूं के आटा का गोंद बना के रखे हैं उसे इस तरह से हम लगाएंगे। देखिए इस तरह से, जिस तरह से हम पानी लगाते हैं नॉर्मल मैदा में चिपकाने के लिए samosa को, सेम उसी तरीके से हमें चिपकाना है। और ये जो साइड का है यहाँ पे भी हम लगा लेंगे थोड़ा थोड़ा, चारों तरफ से बिल्कुल अच्छा से लगा लें और आपका जो samosa का कोन है बिल्कुल अच्छा से सील हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से, और हाथों से हल्का हल्का दबा दें। अब इसमें फिलिंग को फिल कर लें। और यकीन मानिए दोस्तों, ये जो samosa बनेगा ना, इतना खास्ता कि आप जो बाजार से samosa खरीद के खाते हैं वो खाना भूल जाएंगे। और ये देखिए चारों तरफ हम लेई को लगा लेंगे।
चारों तरफ लगाते हुए अच्छा से हम दबा देंगे। देखिए samosa को इस तरह से धीरे धीरे हाथों से दबाएंगे और ये अपने आप बंद हो जाएगा। अगर एक बार में आपसे बंद ना हो तो आप दोबारा दबाएं। ये देखिए, और ध्यान रखें कि चारों तरफ से जो samosa है बिल्कुल बंद हो जाए, जब भी जाके तेल में जाने के बाद खुलेगा नहीं। तो लीजिए, बंद हो गया है हमारा samosa और लग रहा ना samosa. और अब हम दूसरा भी बना के आपको दिखाते हैं। एक कोई सा भी रोटी आप ले लें, जो भी आपके पास बचा हुआ हो उस रोटी को आप बना सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से लेई को लगा लेना है, पूरा एंड तक लगाएं और बढ़िया से चिपका लें। कॉर्नर का ज़्यादा ध्यान रखना है कि कॉर्नर पे हम ज़्यादा लेई लगाएं कि थोड़ा खुले ना। और एक बार ये लेई सेट हो गया तो आप इसे जब तक खोलेंगे नहीं ये खुल ही नहीं सकता। तो देखिए हमारा कोन बन के रेडी है। दोबारा से हम फिलिंग को डालते हैं और डालने के बाद सेम तरीका से जिस तरीके से हम पानी लगा के और samosa को बंद करते हैं, चिपकाते हैं, सेम उसी तरीके से हमें चिपका लेना है और बंद कर देना है। लीजिए, इसी तरीके से हम सारा samosa को बना के और फटाफट रेडी कर लेंगे। और आप देख सकते हैं हमारा दो samosa बनके यहाँ पे रेडी हो गया है। अब हम सभी samosa को सेम तरीके से चिपका चिपका के बना लेते हैं। और हम तेल रख दिए हैं गरम होने के लिए। इस samosa को तलने के लिए तेल हमें बिल्कुल नॉर्मल गरम चाहिए, यानी कि ज़्यादा गरम तेल नहीं चाहिए। जितना ही इसे आप नॉर्मल गरम तेल में तलिएगा उतना ही बढ़िया क्रिस्पी खास्ता samosa बनेगा। तो आप एक बार इस बचे हुए रोटी से जो मैं samosa बना रही हूँ उसे जरूर बना के देखें। आपको इतना पसंद आएगा कि आप बार बार जब भी रोटी बचेगा तब बनाना पसंद करेंगे। तो देखिए हमारा ये भी samosa बस बंद हो जाएगा और रेडी हो जाएगा तलने के लिए। वैसे तो मैं बची हुई रोटी का हलवा बनाई हूँ, बहुत ही पसंद आया था आप लोगों को। और ये देखिए हम तेल जो गरम किए हैं मीडियम गरम है और बिल्कुल कहीं से भी खुला नहीं है हमारा samosa. तेल में हम ले जाके डाल देंगे। तेल हमें डूबता हुआ चाहिए, जैसे कि samosa डूब जाए अच्छा से। मीडियम फ्लेम पे इसे बढ़िया से हम एक तरफ से 3 से 4 मिनट तलने देंगे। थोड़ा सा इंतजार करेंगे और जो हमारा samosa है बहुत ही अच्छा तल जाएगा।
तो देख सकते हैं कितना बढ़िया पक रहा। और ये जो samosa बनेगा दोस्तों, जैसे कि ये रोटी है तो रोटी आप वैसे भी तवा पर रख के देखते होंगे तो बिल्कुल खास्ता हो जाता है, माने कुरकुरा। उसी तरीके से ये भी जो samosa है बिल्कुल कुरकुरा samosa बनेगा और आपको इतना मजा आएगा खा के कि आप जब भी बचेगा रोटी तब बनाना पसंद अवश्य करेंगे। तो देखिए पक गया है एक साइड से samosa, तो हम दूसरे साइड पलट दे रहे हैं और सेम तरीके से हम पलट के दोनों साइड से क्रिस्पी बना लेंगे samosa को, यानी कि फ्राई कर लेंगे। तो थोड़ा सा samosa को तलने में आपको टाइम लगेगा, इसे हाई फ्लेम पे ना तलें, नहीं तो ये जल जाएगा और क्रिस्पी नहीं होगा। तो आप ध्यान रखिएगा, इस samosa को बनाते वक्त लो मीडियम फ्लेम ही रखिएगा और बहुत ही बढ़िया खास्ता samosa बनके आपका रेडी हो जाएगा। और एक तरह से माने तो ये जो samosa बनेगा वो हेल्दी भी है, क्योंकि गेहूं का आटा का रोटी है और इसे हम वेस्ट होने से भी बचा लिए हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि अक्सर रोटी है तो हर घर में बचता ही बचता है, तो क्यों ना उसका कुछ नया और बढ़िया चीज बना के खाया जाए। तो लीजिए हमारा samosa बन के रेडी है। तो हम अच्छा से तेल निचोड़ लिए हैं, निचोड़ने के बाद में आप प्लेट में रख लेते हैं। सभी samosa को हम इस तरह से निकाल लेंगे। और ये जो बची हुई रोटी का samosa है, आप कब बनाना पसंद करेंगे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताएं। और आपको ये रेसिपी हमारा कैसा लगा अपना राय सुझाव देना ना भूलें। और अगर आपको हमारा ये वीडियो यानी कि रेसिपी पसंद आता है तो ज़रूर लाइक कर दें और दूसरों के साथ भी शेयर करें। और हमारे बनाए गए अन्य रेसिपी को देखने के लिए दिए गए लिंक पे क्लिक करना ना भूलें। आप इसे किसी भी चटनी के साथ सर्व करें, बहुत ही मज़ेदार है दोस्तों, यकीन मानिए आप बनाएंगे जब भी जाके आपको पता लगेगा। तो मैं एक samosa आपको काट के दिखाती हूँ, देखिए कितना खास्ता और कितना क्रिस्पी बना है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो इसे ज़रूर लाइक करें और दूसरों के साथ भी शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब के पास में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक करें और आप चाहें तो इस वीडियो को लिखित रूप में पढ़ सकते हैं rozana khana.com पे। तो एक बार ज़रूर विजिट करें, rozanakhana.com हमारा वेबसाइट है, तो आप ज़रूर विजिट करें। तो हम मिलते हैं एक नए रेसिपी में, जब तक के लिए बाय बाय।